बिग बॉस ओटीटी के विजेता रहे यूट्यूबर elvishyadav के खिलाफ हाल ही में नोएडा में आयोजित हुई एक रेव पार्टी में नशे के लिए सांपों की सप्लाई के आरोप में elvishyadav पर एफआईआर दर्ज हुई है। इस खबर के सामने आने के बाद से ही सांप के जहर से किए जाने वाले नशे को लेकर अब चर्चाएं तेज हो गई हैं। ऐसे में आइए जानते हैं कि आखिर मौत के घाट उतार देने वाले सांप के जहर से लोग आखिर नशा कैसे करते हैं और इसका हमारे शरीर पर आखिर असर कैसे और क्या पड़ता है। दरअसल जिस नशे के कारोबार का हम जिक्र कर रहे हैं, इसका जिक्र पहले भी देखने को मिलता है। वैदिक साहित्य, लोक कथाओं के साथ ही अगर हम भारतीय इतिहास पर एक नजर डालें तो हमेशा से ही विष कन्याओं का जिक्र मिल जाता है। प्राचीन समय में यानी कि अगर हम इतिहास की बात करें तो राजा महाराजाओं के पास भी विष कन्याएं हुआ करती थी, जिसका इस्तेमाल शत्रु को मारना या फिर उनसे भेद निकालने के लिए किया जाता था। अगर हम फिर से इतिहास पर गौर करें तो विष कन्याओं का जिक्र अगर सबसे ज्यादा कहीं मिलता है तो वो है मगध साम्राज्य। मगध साम्राज्य में सबसे ज्यादा विष कन्याओं का जिक्र मिलता है। उस समय चाणक्य कई विष कन्याओं के संपर्क में भी थे, ये भी कहा जाता है, जो इन विष कन्याओं का इस्तेमाल शत्रुओं को मारने के लिए अक्सर किया करते थे। लेकिन विष कन्या बनने का सफर इतना आसान नहीं है। कोई भी लड़की जन्म से विष कन्या नहीं होती थी। दरअसल किसी भी लड़की को विष कन्या बनने के लिए एक खास प्रक्रिया से होकर गुजरना पड़ता था और विष कन्या बनने के लिए उसे हर दिन बहुत ही कम मात्रा में धीरे-धीरे सांप का जहर तक दिया जाता था। इसकी मात्रा इतनी कम होती थी कि वो शरीर को नुकसान पहुंचाए बिना बड़े आराम से डाइजेस्ट भी हो जाती थी, लेकिन विष का गुण उसके शरीर में यूं ही कायम रहता था। धीरे-धीरे वो विष इतनी मात्रा में विषाक्त हो जाता था कि कोई भी व्यक्ति उसके पास आकर जीवित नहीं बचता था। ऐसे में सवाल उठता है कि क्या इतिहास को भारत के युवा दोबारा से दोहराने में जुटे हैं क्या? दरअसल आपने हेरोइन, कोकीन और मॉर्फिन समेत अन्य महंगे और सूखे नशे करते हुए लोगों को देखा और अक्सर सुना भी होगा, लेकिन अब देश में नशा करने का एक और नया तरीका सामने आने लगा है, जिसे सांप के जहर का नशा कहते हैं। ऐसा कहा भी जाता है कि सांप के जहर का नशा दुनिया का सबसे खतरनाक और घातक नशा होता है। सांप के जहर का नशा करने वाले पांच से छह दिनों तक नशे में मदहोश रहते हैं। सोचिए, अगर किसी आम आदमी को कोई जहरीला सांप काट ले तो वो कुछ ही मिनट में काल के गाल में समा जाएगा। लेकिन भारत में सांप के जहर का अवैध कारोबार करने वाला एक गिरोह भी है। नोएडा के थाना सेक्टर उनचास में नशे का काला कारोबार ये गिरोह कर भी रहा था और इसका मुखिया था प्रसिद्ध यूट्यूबर और बिग बॉस ओटीटी का विनर elvishyadav, क्योंकि elvishyadav पर अब यह आरोप लगे हैं। आपको बताते चले एक बार फिर से कि बिग बॉस ओटीटी टू के विजेता और यूट्यूबर elvishyadav पर नोएडा में अवैध रेव पार्टियों में सांप का जहर सप्लाई करने जैसे गंभीर आरोप लगे हैं। इस संबंध में पुलिस ने एल्विश समेत छह लोगों पर एफआईआर भी दर्ज की है और एफआईआर में साफ तौर पर कहा गया है कि elvishyadav जहरीले और जिंदा सांपों के साथ नोएडा के फार्म हाउस में वीडियो बनाते हैं और रेव पार्टी तक कराते हैं।
बताया जा रहा है कि पार्टी में विदेशी महिलाएं भी शामिल होती हैं। उन पार्टियों में सांपों के जहर को ड्रग्स की तरह पिलाया जाता है और लोगों को इसका सेवन भी कराया जाता है। एक रिपोर्ट में तो ये भी कहा गया है कि दिल्ली की रेव पार्टियों में सांप के जहर से बनी गोलियां या फिर सीधे सांप से कटवा कर नशा करने का चलन अब तेजी से बढ़ता जा रहा है। ऐसे में कैसा होता है सांपों के जहर का नशा, वो आपको बताते हैं। दरअसल शोधकर्ताओं ने हाल ही में सांप के जहर का नशा करने वाले लोगों पर एक अध्ययन भी किया है, यानी कि एक स्टडी की है। इसमें उन्होंने दो लड़कों पर नजर रखी और देखा कि सांप का जहर लेने वाले इन लड़कों के शरीर में आखिर इसका असर कैसा होता है। और खबरों की माने तो जब कोई सांप के जहर का नशा करता है तो सांप के काटते ही सबसे पहले उसे तेज झटका महसूस होता है, जिसके बाद धीरे-धीरे सब कुछ धुंधला सा नजर आता है। इसका नशा करने वाले बताते हैं कि सांप का जहर लेने के बाद एक घंटे तक वो पूरी तरीके से सुन्न हो जाते हैं, यानी कि उन्हें कुछ समझ में नहीं आता। ठीक वैसे ही जैसे एनेस्थीसिया का इंजेक्शन किसी युवक को दिया जाता है जब उसका कोई, अ, इलाज हो या फिर ट्रीटमेंट होना हो। और आपको बताते चले कि कई बार इस नशे के चक्कर में लोगों की मौत तक हो जाती है। ये नशा इतना घातक होता है कि इससे लोगों की मौत होती है। अब देखिए, ये नशा जहरीला तो है ही, इसका जिक्र हम लगातार कर रहे हैं, लेकिन शरीर पर कितनी देर इसका असर रहता है वो भी आपको बताते हैं। जब हमने इससे जुड़ी जानकारी हासिल करनी चाहिए तो कई जगहों से ये भी पता चला कि सांप के जहर का नशा करने के बाद शरीर पर इसका हैंगओवर कम से कम पांच दिनों तक रहता है, यानी कि जो मिनिमम हम आपको बता रहे हैं उसका असर पांच दिन तक होता है। पहले और दूसरे दिन तो इसका नशा काफी तेज होता है। ये नशा काफी घातक होता है, खतरनाक होता है। यही वजह है कि भारत समेत दुनिया के कई देशों में ये पूरी तरीके से गैर कानूनी भी है। अगर कोई ये नशा करता पकड़ा जाए तो उसे सजा भी होगी। वहीं यूट्यूबर elvishyadav पर अगर आरोप सिद्ध होते हैं तो उन्हें भी इस मामले में एक लंबी सजा होगी, क्योंकि गैर जमानती ये पूरा मामला है। क्योंकि अगर हम भारत की बात करें तो यहाँ पर सांपों की सप्लाई करना और सांपों के जहर का नशा देना पूरी तरीके से गैर कानूनी है। ऐसे में elvishyadav फंसते तो जा ही रहे हैं, लेकिन अब सबसे बड़ी बात यह है कि जिस तरीके से इतिहास में विष कन्याओं का जिक्र मिलता है, क्या अब भारत के युवा एक बार फिर से सांप के जहर के नशे में फंसते जाएंगे क्या? क्योंकि दिल्ली की रेव पार्टी का तो ये पहला मामला अब खुलकर सामने आ चुका है। आगे और कितने मामलों की एक लंबी फहरिस्त होगी, अब इसका भी इंतजार करना होगा। खबरों का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए PrimeTV का डिजिटल प्लेटफॉर्म।